फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाकर अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिए और वहाँ सर्च कीजिए Pratiksha Acharya. वहाँ आप देख सकते हैं सभी कोर्सेज और अपडेट पा सकते हैं मेरे न्यू कोर्सेज के बारे में, सभी लेसन्स देख सकते हैं और डाउनलोड स्लाइड्स करके उनको कभी भी ऑफलाइन देखा जा सकता है। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर सर्च करना मत भूलिए Pratiksha Acharya.
Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा। हिस्ट्री के पेपर देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इन वीडियोस में आपको मिल सकते हैं आपके आने वाले क्वेश्चन पेपर के कुछ क्वेश्चंस। तो ये वो क्वेश्चंस हैं जो पहले भी कई सारे एग्जाम्स में हिस्ट्री के पेपर में पूछे गए हैं। तो आपका रिवीजन और प्रैक्टिस दोनों ही होने वाला है इन वीडियो के माध्यम से। तो क्वेश्चन नंबर 61 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो थ्री वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किए जा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है तीनों ही वीडियोस का, तो इन वीडियोस को ज़रूर देखें। प्रीवियस ईयर के पेपर्स आप, आप लोगों के लिए अपलोड किए गए हैं हिस्ट्री के, वो भी देखें और बहुत सारी हेल्प आपको उन सभी वीडियो से मिलने वाली है। तो क्वेश्चन नंबर 61, जाति मीमांसा के लेखक आपको बताना है और चार ऑप्शन आपके सामने है, साथ ही राइट ऑप्शन भी आपको दे रखा है। सही जवाब है श्री नारायण गुरु। और ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है KVS PGT history paper 2015 में। आगे बढ़ते हैं, भाग्यलय की मुद्राएं निम्नलिखित में से प्राप्त हुई हैं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी नर्मदा घाटी। नेक्स्ट इज जवाबित थे राज कानून। अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? सी ब्राह्मी। नेक्स्ट इज पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दियों तक जीवित रही? ऑप्शन बी पांच। उपलब्ध प्रमाणों के आधार पर हड़प्पा सभ्यता ने मानव जाति को जो इस दो स्थायी उपहार प्रदान किए वे थे गेहूं और कपास की खेती। नेक्स्ट इज हड़प्पा के लोगों के सामान्य घरेलू बर्तन किससे बने होते थे? सी मिट्टी के अच्छी तरह पकाए गए चित्रात्मक बर्तन। नेक्स्ट है लोथल और चन्हूदड़ों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्योग क्या था? बी मन का उत्पादन। नेक्स्ट इज हड़प्पा कालीन नगरों पर कौन सा शासन करता था? हड़प्पा कालीन नगरों पर कौन शासन करता था? तो शासन व्यवस्था अज्ञात है, कुछ भी पता नहीं है कौन करता था। नेक्स्ट इज उत्तर वैदिक काल में आर्यों को भारतीय भूगोल के किस अंश की जानकारी नहीं थी? तो वह था कृष्णा नदी घाटी तक दक्षिण भारत की। नेक्स्ट इज निम्नलिखित में से कौन से ग्रंथ वेदों या श्रुतियों के अंग नहीं थे? पुराण। युद्ध का प्रारंभ मनुष्यों के मस्तिष्क में होता है, किस ग्रंथ में उल्लिखित है? अथर्व वेद में। प्रथम बौद्ध संगति का अध्यक्ष कौन था? सही आंसर महाकश्यप। बुद्ध के प्रवचनों का संकलन प्रसिद्ध धम्मपद निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का अंग है? सुत्त पिटक। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? कनिष्क के। नेक्स्ट is Maurya दरबार में मिश्र के राजा टॉलमी फिलाडेल्फस का दूत कौन था? Dino Dionysius Dionysius. Next is निम्नलिखित में से कौन सा पक्ष अशोक के धम्म का एक सैद्धांतिक पक्ष नहीं है? राइट ऑप्शन पापों से भय। अगला प्रश्न है, अशोक के किस शिलालेख से युद्ध और हिंसा के कारण जनित उसके अंतर्मन की व्यथा प्रकट होती है? राइट ऑप्शन है ए, धौली और जागो, जौगढ़। धौली और जौगढ़। नेक्स्ट is Bharat का निम्नलिखित कौन वर्तमान प्रांत मौर्य साम्राज्य का अंग नहीं था? केरल, तमिलनाडु, उपर्युक्त ए और बी और कश्मीर। तो राइट ऑप्शन है सी, यानी कि केरल और तमिलनाडु वर्तमान प्रांत मौर्य साम्राज्य का अंग नहीं था। क्वेश्चन नंबर एटी, जनपद स्तर पर मौर्य अधिकारियों का सही अवरोही क्रम क्या था? तो मौर्य अधिकारियों का सही अवरोही क्रम है प्रादेशिक, राजुक और युक्त। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो को रोकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। इसके आगे कुछ और क्वेश्चंस हैं जो हम देखेंगे आगे के वीडियो में। अभी इतना ही, bye bye, take care. Video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। Thanks for watching.